स्टेटोस्कोप को यूज कैसे करते हैं ये स्टेटोस्कोप है इसमें ये वाला जो पोशन है ये हम कान में यूज करते हैं ये जो बाहर की तरफ जब होता है वो एक करेक्ट पोजिशन है स्टेटोस्कोप को यूज करने की अगर हम अंदर की तरफ रखके इसको यूज करते हैं तो वो incorrect position है तो stethoscope को यूज करने के लिए पहले हम correct position में उसको कान में लगाएंगे फिर ये उसका bell है ये वाला side जो है वो high pitch voice को सुनने के लिए यूज होता है जैसे कि pregnant ladies में बच्चे की fetal heart rate को सुनने के लिए हम ये वाला side यूज करते हैं और normal respiratory rate या फिर बाकी चीजे औसकल्टेट करने के लिए या सुनने के लिए शरीर में हम ये वाला side यूज करते हैं तो इसमें stethoscope का bell side है उसमें open and close करने का side होता है तो उसके check करने के लिए हम हलके हाथ से tap करके देखेंगे इसमें अगर आपको properly इसमें ठपठप की आवाज नहीं आ रही है इसका मतलब वो बंद है तो हम उसको ऐसे करके घुमा लेंगे घुमाने के बाद हम दुबारा tap करके देखेंगे अब ये on हो गया है और on करने के बाद ही हमें stethoscope को यूज करना शुरू करना है